हेलो बच्चो आज हम क्लास फिफ्ट की हिंदी की वरक्षीट 20 करेंगे इस वरक्षीट में पार्ट 15 राद बर बिलगते चिंगाडते रहे के प्रशन दिये गए हैं इस पार्ट में हाथियों के बारे में बताया गया है उनके जुंड के बारे में बताया गया है चलो अपने शब्दार्थ करते हैं फर्स्ट है दाव दाव कहते हैं बारी को धुई होता है हाती का छोटा बच्चा नेक्स्ट है चिंगाड चिंगाड कहते हैं हाती की बोली को चवर चवर होता है पश्वों की पूच के लंबे बालों का गुच्छा शन सन कहते हैं पल को next question answer हाती के छोटे बच्चों को किससे डर था answer है हाती के छोटे बच्चों को शेर का डर था कि कही शेर उन्हें पकड़ के न ले जाए या उन्हें मार न दे next है धुई कौन थे हतनीों के दूद मूए बच्चों को धुई कहते हैं जो बच्चे बहुत छोटे होते हैं और मा का दूर पीते हैं उन्हें धूई कहा जाता है next question है एशियाई हाति और अफरीकी हाति में 3 अंतर बताओ पहला अंतर है एशियाई हातियों की तुल्ला में अफरीकी हातियों के कान बड़े होते हैं जिनका उप्योग वे अपने शरीर को पंखा करने के लिए करते हैं दूसरा अंतर है एशियाई हातियों के सिर पर कूबर होता है जबकि अफरीकी हातियों में यह काफी चिकना होता है थर्ड अंतर है अफरीकी हाति के छे में से केवल दो शेश उपर जातियां है जो अभी जीवित है जबकि एशियाई हातियों की चार जीवित प्रजातियां है नेक्स्ट कोशन है बच्चों आपको याद होगा कुछ समय पहले केरल में कुछ लोगों ने एक गर्वती हतनी को पटाको भरा अनानास खिला दिया और उसके मिर्ती हो गए थी ये हिर्दे विदारक घटना सुनकर जो आपने महसूस किया उस भाव को अपने शब्दों में लिखो अंसर है केरल के मलव पुरम में किसी व्यक्ती ने एक गर्वती हतनी को पटाकों से भरा अनानास खिला कर मार डाला ये है उस निर्दोष जानवर की निर्म महत्या है जो अपने गुनागार के बारे में कुछ बता भी नहीं सकता था बेजुबान जानवरों पर अत्याचार करने वालों को लोगों को तो सजा जरूर मिलनी चाहिए संत कबीर के निम्न दोहो को कंधस्त कर इनके भाव लिखो संत कबीर के दो दोहे देए गए हैं पहला दोहा है ऐसी वानी बोलिये मन का आप खोए औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए इसका अर्थ है हमें ऐसी मदुर्वानी बोलने चाहिए जिससे दूसरों को शीतलता का अनुभव हो और साथी हमारा मन भी परसनों उठे मदुर्वानी ओश्दी के समान होती है जबकि कटू वाड़ी तीर के समान कानों से प्रवेश होकर संपून शरीर को पीड़ा देती है मधुर्वानी से समाज में एक दूसरे के प्रती प्रेम की भावना का संचार होता है जब कि कटू वच्णों से समाजिक प्राणी एक दूसरे के विरोधी बन जाते हैं नेक्स्ट दोहा है काल करेसो आज कर आज करेसो अब पल में परले होएगी बहुरी करेगा कब तो इसका जो भाव है वो है संत कवी कबीरदास जी के इस दोहे में उन्होंने जीवन और समे के महत का वर्णन किया है कवी के अनुसार कभी भी आज के काम को कल पर नहीं टालना चाहिए कबीर के दोहे से हमें जीवन में समे के महत का पता चलता है उनके अनुसार हमें हमेशा समय रहते ही काम समाप्त कर लेना चाहिए कभी भी काम को टाला नहीं चाहिए क्या पता अगला ही पल प्रले हो जाए बच्चो आपको ये दोनों दोहे याद करने हैं कंठस्त करने हैं और इनके भाव को समझना है तो बच्चो ये थी हमारी क्लास फिफ्ट की हिंदी की वरक्षीट 20 आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको आगी भी ऐसे ही विडियोज मिलती रहें